एसे धेर सारे वीडियोज के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकिन को दबाएं हेलो फ्रेंड्स मैं मैं जुमितल आपका स्वागत करती हूँ आज हम आपको सिखाएंगे एक लाइट और हेल्दी ब्रेक्फॉर्स्ट रेसिपी पोहा इसके लिए मैंने लिया है देड़ कप चिडवा और पोहा आप इसे कुछ भी बोल सकते हैं इसे हमी थोड़ा सोक करना है ताकि ये बिल्कुल भी ड्राइ नहीं रहे तो यहाँ पर मैं एक से डेड़ कप पानी डालती हूँ थोड़ा सा मैंने इसे टर्न कर देना है ये दिखीजी इसको मैंने अच्छे से पानी के साथ सोक किया है यहाँ पर हमने एक पैन लिया एक बड़ा चमच ओयल आप इसमें कोई भी वेजिटेबल ओयल ले सकते हैं यहाँ पर हमने डालनी है एक छोटा चमच मास्टर्ड सीड करी पता एक बड़ा चमच केशुनट्स एक बड़ा चमच पीनट्स इसे थोड़ा सोते करना है लाइट ब्राउन होने तक नट्स को कुक करेंगे इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है यह देखीजी कलर चेंज हो गया है इसमें हम डालेंगे एक बड़े साइज का अन्यन फाइन कर इसे भी लाइट पिंक होने तक कुक करना है एक कप मैंने वेजेटेबल लिया है गाजर, वीन्स और मटर इन सबको मैंने बॉयल कर लिया है इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा आपका पोहा बहुत ही हेल्दी बनेगा ये देखी जी मारे अन्यन का कलर पैंक हो गया है अब हम इसमें डालेंगे बॉयल वेजेटेबल्स बारी कटी हुई ग्रीन चीली एक से दो आपको जितना स्पाइसी चाहिए आप इसमें एड कर सकते हैं अगर छोटे बच्चे खा रही हो तो आप ग्रीन चीली न डाले हाफ टीजपून सॉल्ट इन सबको अच्छे से मिक्स करना है हमारी वेजेटेबल अच्छे से मिक्स हो गई है सारे मसाले कुख हो गए है अब हम इसमें एड करेंगे सोग पोह एक बड़ी चमच मलाई मलाई से पोहे का बहुत अच्छा टेस्ट आता है एक छोटी चमच शॉफ्ट सा टेक्श्यर हो जाएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा है हमारा पोहा तयार है मैंने गैस बंद कर दी है और इसमें मैं एड कर रहे हूं 1 टीजपी लाइम जूस लाइम जूस को हम ज्यादा कुक नहीं करते हैं इसी वज़े से मैंने गैस बंद करके लाइम जूस एड किया है हमारा गर्मा गरम पोहा तयार है अब मैं इसे सर्फ कर दी हूँ आपको हमारे रेसिपी पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें